Hello friends, आज मैं बनाने जा रही हूँ kache kele ki sabji, जो कि बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुई है। आप भी इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो सबसे पहले हम चार कच्चे केले लेंगे और इसके छिलके हम हटा लेंगे चाकू की सहायता से। तो इस तरह से हम सारे छिलके हटा लेंगे। तो सारे छिलके मैंने हटा लिए हैं। अब हम इसे इस तरह से बीच में से काट लेते हैं और सारे केले को हम इसी तरह से काटेंगे। उसके बाद हम मसाले तैयार करेंगे। तो ये मैंने मिक्सर का जार लिया है छोटा वाला, उसमें हम छः से सात लहसुन की कलियाँ डालेंगे, एक इंच अदरक का टुकड़ा, दो हरी मिर्च और एक प्याज को छोटे टुकड़ों में काट कर डाल देंगे। और फिर हम इसमें एक चम्मच धनिया डालेंगे, एक चम्मच जीरा डालेंगे। अब हम इसमें पाँच से छः काली मिर्च डालेंगे, दो से तीन लौंग डालेंगे, एक बड़ी इलायची और एक छोटी इलायची डालेंगे और एक चौथाई चम्मच हम इसमें सरसों डाल देते हैं। और फिर आधा चम्मच हम हल्दी डालेंगे और आधा चम्मच ये मैंने सब्जी मसाला पाउडर डाला है। सब्जी मसाला ऑप्शनल है, आप नहीं भी डालेंगे तो चलेगा। इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसका इस तरह से पेस्ट बना लेंगे। फिर हम एक कढ़ाई गरम कर लेंगे। फिर हम उसमें दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डालेंगे और तेल जैसे ही गर्म हो जाए उसमें दो बड़े साइज़ के आलूओं को इस तरह से लंबे टुकड़ों में काट कर डाल देंगे और इन सबको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के बाद इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। फिर उसी तेल में हम कच्चे केले को भी फ्राई कर लेंगे। इन सबको हमें हाफ फ्राई करना है, ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। तो जैसे ये फ्राई हो जाए इसे हम निकाल लेते हैं प्लेट पर। अब हम उसी बचे हुए तेल में एक चम्मच जीरा डालेंगे और एक प्याज को पतले टुकड़ों में काट कर डाल देंगे। और फिर जो हमने पेस्ट बनाया था उसमें से हम दो बड़े चम्मच पेस्ट हम इसमें डाल देंगे और इन सबको अच्छे से मिला देंगे। तो थोड़ी देर चलाने के बाद अब हम इसमें एक टमाटर काट कर डाल देंगे और इसे तब तक चलाएंगे जब तक कि टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए। तो जैसे ही टमाटर थोड़ा सा सॉफ्ट होने लगेगा तब हम इसमें आधा चम्मच Kitchen king masala डालेंगे और आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाल देते हैं। फिर इन सबको हम अच्छे से मसालों को पका लेंगे और जैसे ही मसालों में से तेल अलग होने लगेगा तब हम ये जो फ्राई किए हुए आलू और कच्चे केले वो इसमें डाल देंगे और ऊपर से स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे।
तो अब हम इसमें पानी डालेंगे। तो ये मैंने दो कप के करीब पानी डाला है, आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। और इन सबको अच्छे से मिला देंगे। और जैसे ही इसमें उबाल आने लगेगा तब हम इसे ढककर पाँच से सात मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पर इसे अच्छे से पका लेंगे। और सात मिनट के बाद हम ढक्कन हटाएंगे और ये हमारे kache kele ki sabji बनकर तैयार है। ऊपर से कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.